नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे साथ मेरे YouTube channel art study with Jeet sir में। मैं हूं आपके साथ जितेंद्र कुमार। दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए मैं कुछ नया लेकर आया हूं। यानी हम लोग डीएसएसबी के जो प्रश्न पत्र वो हल कर चुके हैं, पीजीटी और टीजीटी का हम लोग देख चुके हैं। आज हम लोग देखने जा रहे हैं हम लोग नेट जेआरएफ के प्रश्न पत्र, तो उसकी श्रृंखला हम लोग शुरू करने वाले हैं। 2009 से 2019 तक जितने भी प्रश्न पत्र पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों की हम लोग व्याख्या सहित आपके सामने में लेके आ रहा हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज हम जो है नेट जेआरएफ का विजुअल आर्ट का जो पेपर है 2009 से 19 के, उनका हम लोग पहला पार्ट लेके आ रहे हैं, उसके बारे में हम लोग देखते हैं। और यदि आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो बाकी की वीडियोज आप लोग देख सकते हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पे सारे वीडियोज उपलब्ध हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। पहला प्रश्न है, large number of prehistoric paintings are found in. सबसे अधिक मात्रा में जो है प्रागैतिहासिक कालीन चित्र जो है वो कहाँ देखने को मिलते हैं? ऑप्शन है उड़ीसा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या महाराष्ट्र। तो उन सभी में से बात करें तो जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में हमें प्रागैतिहासिक चित्र देखने को मिलते हैं। दोस्तों याद रखिए कि मध्य प्रदेश में जो है बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे इस प्रकार के चित्र हमें देखने को मिलते हैं। तो मध्य प्रदेश में मुख्य रूप से बात करें तो भीमबेटका है, जिसको दो हज़ार तीन में जो है यूनेस्को में शामिल कर लिया गया था, यूनेस्को में विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया गया था, जिसकी खोज जो है प्रोफेसर वी एस वाकणकर ने की थी, ये भी याद रखें साथ में। इसके अलावा न केवल भीमबेटका के अलावा पंचमढ़ी भी जो है ये भी यहीं से मिला था। और इसके अलावा डी एच गार्टन जो थे, जिन्होंने इसके चित्रों की खोज की थी, होशंगाबाद है जो कि मनोरंजन लाल मनोरंजन लाल घोष द्वारा जो है उनके चित्रों की खोज की गई थी। तो इस प्रकार से ऐसे बहुत सारी ऐसी जगह हैं जो मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, चित्रकार जिसे घनवाद का जनक कहा जाता है, पिकासो, सीझा, ब्राक, वान गोग। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा? ब्राक होगा। दोस्तों ब्राक जो है उनको घनवाद का जनक माना जाता है। इसके अलावा बता दूं कि जो घनवाद है इसकी शुरुआत 1907 में यानी 20वीं सदी में जो है पेरिस फ्रांस में इसकी शुरुआत हुई थी। 1910 से 1920 के मध्य इसका चरमोत्कर्ष काल था, यानी काफ़ी इसका विकास हुआ था। जॉर्ज ब्राक और जो पाब्लो पिकासो है ये इसके काफ़ी नेतृत्व नेतृत्वकर्ता के रूप में यानी कि इसके लीडर जो माने जाते हैं। इसको दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है, स्पेशली तीन भागों में डिवाइड किया जाता है इसको। 1908 टू 1912 का जो टाइमिंग है वो एनालास्टिक क्यूबिज्म यानी विश्लेषणात्मक घनवाद के रूप में। इसके अलावा 1912 से 1914 का जो टाइमिंग है वो सिंथेटिक क्यूबिज्म के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा 1915 टू 1922 का जो टाइमिंग है वो क्रिस्टल क्यूबिज्म के रूप में जाना जाता है। याद रखें कुछ प्रमुख घनवादी चित्रकार भी याद रखिएगा, जिनमें ब्राक, पिकासो के अलावा कौन कौन आते हैं, फर्नांड लेगर और जॉन ग्रीस, ये कुछ प्रमुख घनवादी चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। घनवाद का जो पहला जो चित्र है वो माना जाता है अविन्यो की स्त्रियों, अविन्यो की स्त्रियाँ जो उन्नीस सौ नौ में जो है पिकासो ने बनाया था। यह चित्र है जो कि अविन्यो की स्त्रियों के नाम से जाना जाता है। यह घनवाद का पहला चित्र माना जाता है जो बनाया था पिकासो ने। देखते हैं अगला प्रश्न, पद्मपाणि बोधिसत्व यहाँ है, यानी पद्मपाणि बोधिसत्व का चित्र है तो ये कहाँ पर है? अजंता गुफाएं, बादामी गुफाएं, एलोरा गुफाएं, एलिफेंटा गुफाएं। तो देखिए अजंता की जो गुफाएं हैं उनकी गुफा संख्या एक में पद्मपाणि बोधिसत्व का चित्र है।
साथ ही आपको बता दूं कि न केवल बोधिसत्व पद्मपाणि के अलावा वज्रपाणि का भी, यानी बोधिसत्व वज्रपाणि का चित्र भी यहाँ पर देखने को मिलता है। यह गुफा जो है, इस गुफा में दोनों तरफ आप देख पा रहे हैं, इस तरफ जो है पद्मपाणि बोधिसत्व का चित्र बना हुआ है, तो इस तरफ जो है पद्मपाणि बोधिसत्व वज्रपाणि का चित्र बना हुआ है। यह दोनों चित्र एक जो है आप देख पा रहे हैं इस प्रकार से है, तो एक इस प्रकार से है। यह वज्रपाणि का है, तो यह बोधिसत्व पद्मपाणि का है। इसके हाथ में जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक नीला कमल जो है इनको धारण किए हुए दिखाया गया है। ये प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाता है, जरूर याद रखिएगा। जबकि यहाँ पे बादामी गुफाएं दे रखा है, तो बादामी की जो गुफाएं हैं वहाँ पर क्या है, सिर्फ एक एक जो गुफा है वो जैन धर्म से संबंधित है, बल्कि तीन गुफाएं हिंदू धर्म से संबंध रखती है। तो बोधिसत्व जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है, इसलिए बादामी तो गलत हो जाएगा। एलोरा की गुफाओं की बात करें तो यहाँ पे तीनों धर्मों से संबंधित मिली है। अजंता में, एलोरा में हिंदू, जैन, बौद्ध तीनों की मिली है। हालांकि बोधिसत्व का चित्र वहाँ पर प्राप्त नहीं हुआ है। एलिफेंटा की गुफाएँ हैं वो किससे संबंधित है, वो भी हिंदू धर्म से संबंध रखती है, इसलिए इसका अजंता गुफाएँ इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पिकासो का प्रसिद्ध चित्र है Last Supper, Guernica, Sunflower, Birth of Venus. दोस्तों जो लास्ट सपर का जो चित्र वो किसने बनाया था, लियोनार्डो दा विंची ने बनाया था फोर्टीन नाइनटी टू नाइनटी एट में। इसके अलावा जो गवेर्निका का जो चित्र है ये किसने बनाया था, पिकासो ने बनाया था। सनफ्लावर जो है, सनफ्लावर की एक सीरीज बनाई है, ये किसने बनाई है, वान गोग ने बनाई है। इसके अलावा जो है बर्थ ऑफ वीनस जो है, यानी कि शुक्र का जन्म या फिर वीनस का जन्म जो है, ये चित्र बनाया था सांद्रो बोतिचेली ने, उफिजी गैलरी में ये संग्रहित है। तो दोस्तों ये चित्र जो है वो गवेर्निका का है, ये 1937 में बनाया था, पिकासो ने बनाया था ये। और ये मैड्रिड जो है, मैड्रिड में म्यूजियो रीना सोफिया नाम की एक गैलरी थी, वहाँ पर मैड्रिड स्पेन में, वहाँ पर इसको प्रदर्शित किया गया था। इसका आकार की बात करें तो ये 11.5 फीट गुणा 25.6 फीट आकार का ये पूरा चित्र बना हुआ है। और इटली व जर्मनी द्वारा जो है इस ग्वेर्निका के ऊपर जो एक शहर का नाम था उसके ऊपर आक्रमण किया गया था, बमबारी की गई थी। और फिर उसकी उस कार्य की जो है निंदा करने के लिए स्पेनिश सरकार द्वारा जो है इनको ये चित्र बनाने का कार्य सौंपा गया था पिकासो को। ये घनवाद से प्रभावित ये चित्र है और इसमें स्पेशली सिर्फ तीन ही रंगों का प्रयोग किया गया है, ग्रे, ब्लैक और जो वाइट कलर है, तीन स्पेशल रंगों का इसमें यूज किया गया है। ये आप जरूर याद रखिए। ये पूरा चित्र आप देख पा रहे हैं यहाँ पर है। इसमें देखिए यहाँ पे दो मुख्य आकृतियाँ हैं, एक आकृति यहाँ पे बैल की मानी जाती है, दूसरे घोड़े की है। दो मुख्य इसकी आकृतियाँ मानी जाती है। तो एक महिला को जो है विषाद मनाते हुए, दुख मनाते हुए दिखाया जा रहा है। साथ ही एक महिला जो उसको एक खिड़की से निकलते हुए दिखाया गया है, उसके एक हाथ में जो मसाल लिए भी इसको चित्रित किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे एक सैनिक को जो है नीचे दिखाया गया है जिसका एक हाथ कट चुका है, जिसने तलवार ले रखी है, और दूसरा हाथ जो है उसमें जो है भगवान यीशु जो है जिसके हाथ में, उनके हाथ में जो एक कील जो थी जब उनको सूली पे चढ़ाया गया था तो जो कील का निशान है, इस प्रकार से यहाँ पे निशान दिखाने का उन्होंने प्रयास किया था। साथ में ये बेल बनाई गई है और घोड़ा जो है बनाया गया है इस, इस प्रकार से विषाद के रूप में। यहाँ पर जो है एक आंख जो है उस आंख के अंदर बल्ब को दिखाया गया है, प्रकाश जो है इस प्रकार से दर्शाया गया है। तो ये बहुत ही फेमस चित्र जो है गवेर्निका माना जाता है। इसके अलावा आपको बता दूं कि पिकासो जो है उनके कुछ और भी अन्य फेमस चित्रों के नाम अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं।
जिनमें से देखिए नाम आ रहा है ब्लू नूड का, ये इन्होंने चित्र बनाया था ब्लू नूड के नाम से। इसके अलावा द ओल्ड गिटारिस्ट, यह भी इनका एक फेमस चित्र माना जाता है, 1903 का चित्र है। इसके अलावा द ड्रीम, ये इनका एक फेमस चित्र है, 1932 का ये चित्र माना जाता है। इसके अलावा गर्ल बिफोर ए मिरर, ये भी इनका एक फेमस चित्र है जो 1932 का ही माना जाता है। इसके अलावा द वीपिंग वुमन, ये इनका एक चित्र है जो कि 1937 का माना जाता है। इसके अलावा ये द थ्री म्यूजिशियन, ये भी इनका बहुत फेमस चित्र है, एग्जाम से काफ़ी बार एग्जाम से पूछा जाता है, 1921 का ये चित्र है। इसके अलावा अभिनव की स्त्रियाँ ये जो है, जो लेस डेम्बोलेस डी विग्नन के नाम से भी यहाँ पे लिखा गया है, जो एक फ्रेंच वर्ड है, तो ये इनके कुछ फेमस चित्र आप। इसके अलावा ग्वेर्निका जो आपको पहले ही बता चुका हूँ, तो इस प्रकार से इनकी फेमस आर्ट वर्क हैं। साथ ही याद रखिए दोस्तों, जो पिकासो हैं, इनका जन्म स्पेन में हुआ था। स्पेन के मलागा शहर में इनका जन्म 1881 में हुआ था, जबकि इनका देहांत जो है फ्रांस में हुआ था। मोगिन्स फ्रांस में इनका जन्म जो है 1973 को हुआ था। ये चित्रकार थे, मूर्तिकार थे, प्रिंट मेकर, सेरेमिक आर्टिस्ट और राइटर थे। इसके अलावा स्टेज डिजाइनर भी के रूप में जाने जाते हैं। घनवाद और यथार्थवादी कलाकार के रूप में काफ़ी फेमस हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा यहाँ पे ग्वेर्निका। अगला प्रश्न है, भारत में प्रदर्शित पहला अखबार कौन सा है? ऑप्शन है Indian Express, Hindustan Times, the Hindu, Bengal Gazette. दोस्तों जो भारत और एशिया का जो सबसे जो पहला अखबार है वो माना जाता है बंगाल गजट, हिक्कीज बंगाल गजट के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों याद रखिए कि यहाँ पे जो यह जो बंगाल गजट है इसका प्रकाशन 1780 में हुआ था। कलकत्ता से इसको प्रकाशित, कलकत्ता से इसको प्रकाशित किया जाता था। अंग्रेजी भाषा का साप्ताहिक पत्र था। उस वक्त वहाँ के जो जनरल गवर्नर थे वो थे वारेन हेस्टिंग्स, जिन्होंने इसका विरोध भी किया था। उसके बाद में 30 मार्च 1782 को जो इसका प्रकाशन बंद कर दिया गया था। जरूर याद रखिएगा एशिया का भी ये पहला समाचार पत्र है। बाकी दूसरे ऑप्शन की बात करें तो इंडियन एक्सप्रेस दे रखा है, तो ये जो है 1932 में प्रकाशित हुआ था और ये मुंबई से प्रकाशित होता था, अंग्रेजी भाषा का ही ये समाचार पत्र था। जबकि यहाँ पे हिंदुस्तान टाइम्स दे रखा है तो ये 1924 में हुआ था, अंग्रेजी भाषा का था ये भी, सुंदर सिंह लायलपुरी द्वारा इसको प्रकाशित किया जाता था। इसके अलावा यहाँ पे एक दे रखा है दी हिंदू, वर्तमान में भी संचालित है। ये 20 सितंबर अठारह सौ सत्तासी को चेन्नई से इसकी शुरुआत की गई थी। ये भी अंग्रेजी भाषा का साप्ताहिक पत्र के रूप में शुरू हुआ था, बाद में दैनिक बना दिया गया था। जी सुब्रमण्यम अय्यर द्वारा जो है इसका संचालन किया गया था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इस पांचवें प्रश्न का बंगाल गजट। अगला प्रश्न है, एक एक करके फिल्मांकन करके वस्तु को जीवित बनाना क्या कहलाता है? तो इसका सही जवाब दे रखा है यहाँ पे, सही जवाब होगा इसका एनिमेशन। दोस्तों यहाँ पे एनिमेशन इसलिए होगा क्योंकि एनिमेशन से मतलब होता है कि हम लोग एक आ, किसी भी वस्तु का एक स्थिति में हम लोगों ने चित्र बनाया, उसके बाद में उसकी दूसरी स्थिति का, फिर तीसरी स्थिति का, तो अलग-अलग स्थितियों में उनका चित्र बना के उनकी फ़ोटो कैप्चर करना, फिर उन फोटोज़ का एक पूरा वीडियो बन जाता है जो देखने पर ऐसा लगता है कि वो पूरा वीडियो ही है, यानी कि एक मूविंग जो है फिल्म उसको बनाया गया है, बल्कि वो क्या होता है अलग-अलग चित्रों का ही एक रूप होता है। यदि देखा जाए तो यहाँ पे देखिए एक बॉल है, उस बॉल की अलग-अलग ये यहाँ पे छह चित्र आपको देखने को मिल रहे हैं। छह चित्रों में अलग-अलग बॉल जो है ये अलग-अलग यहाँ पे स्थितियों में है। जब इन सबको मिलाकर जब एक वीडियो बनाया जाएगा तो पूरा एनिमेशन कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। साथ ही यदि एक घोड़े को अलग-अलग मूविंग में बनाया जाए, उनके अलग-अलग प्रकार से बनाया जाए, तो देखिए उन सबको जोड़ने पे इस प्रकार से ऐसा लगेगा कि ये वास्तव में एक चलचित्र है, जबकि वास्तव में क्या है कि ये फोटो है।
तो अगला प्रश्न है यहाँ पे, पत्र पत्रिकाओं में सर्कुलेशन शब्द का अर्थ क्या होता है? इसका ऑप्शन दे रखे हैं मुद्रित प्रतियों की संख्या, बची हुई प्रतियों की संख्या, पाठकों की संख्या, गिनती। तो गिनती तो बिल्कुल नहीं हो सकती है, बेची हुई प्रतियों की संख्या भी नहीं होगी इसका, और पाठकों की संख्या, और इसमें पहला दे रखा है मुद्रित प्रतियों की संख्या, यानी कि कितनी जो प्रतियां हैं वो मुद्रित हो चुकी है, तो वो क्या होता है, वो सर्कुलेशन होता है। अगला प्रश्न दे रखा है यहाँ पे, लेआउट जो माप, रंग संगति व बाकी जरूरी माहिती, माहिती मतलब यहाँ पे महत्व होना चाहिए, जरूरी महत्व के साथ जो है या महत्वपूर्ण डिटेल्स के साथ जो है आखिरी डिजाइन जैसा दिखाई देता है उसे क्या कहते हैं? आर्ट वर्क, डिज़ाइन, थंबनेल या कंप्रहेंसिव। तो इसका जो जवाब जैसा कि मैंने देखा है यहाँ पे कंप्रहेंसिव कहीं पे दे रखा है, तो हालांकि इसकी अधिक जानकारी नहीं है मेरे पास। यदि आप लोग इसका सही जवाब जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। अगला प्रश्न दे रखा है कांस्य सम्मिश्रण है, यानी कांस्य जो धातु है, जो एक मिश्र धातु है, ये किन धातुओं के संयोग से बनती है? ऑप्शन दे रखा है तांबा और पीतल, तांबा और एल्यूमिनियम, तांबा और लोहा, तांबा जस्ता टिन और पीतल और एल्यूमिनियम। तो इसका जवाब है वो तांबा जस्ता टिन, यानी सी जो उसका ऑप्शन है वो सी ऑप्शन इसका सही हो गया। यानी याद रखें टी जी टी, यानी कि हम लोग याद रख सकते हैं कि तांबा जस्ता टिन ये तीनों जो है इनके संयोग से क्या बनता है, कांस्य बनता है। जबकि तांबा और जो जस्ता होता है, तांबा और जस्ता केवल इन दो को मिलाते हैं तो कौन सी धातु बनती है, पीतल धातु बनती है, ये भी याद रखिएगा, पीतल बनती है तांबा और जस्ता से। इसके अलावा जब हम लोग तांबे और लोहे को यदि मिलाते हैं तो एक धातु बनती है, उसका नाम होता है एंटेनियम। अगला प्रश्न है यहाँ पे, इनमें से कौन सा शिल्पकार है? ऑप्शन है वीरेन डे, प्रकाश झा, प्रदोष दास गुप्ता, आर शिवा कुमार। दोस्तों वीरेन डे जो है वो तांत्रिक चित्रकार हैं, भारत के पहले तांत्रिक चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। इसके अलावा प्रकाश झा जो है वो हैं फिल्म निर्माता हैं, निर्देशक हैं, साथ ही स्क्रीन राइटर भी हैं। और प्रदोष दास गुप्ता की बात करें तो ये शिल्पकार यानी कि मूर्ति शिल्पकार हैं। इसके अलावा आर शिवा कुमार जो है वो क्या हैं, कला समीक्षक हैं और कला इतिहासकार और एक क्रिएटर के रूप में भी काफ़ी ज़्यादा जाने जाते हैं। याद रखिएगा प्रदोष दास गुप्ता वही हैं जिन्होंने 1940 में कलकत्ता जो समूह है उसकी स्थापना की थी। तो एक चित्रकार, मूर्तिकार काफ़ी फेमस थे, इन्होंने डी पी राय चौधरी से अपनी एजुकेशन ली थी। अधिक जानकारी के लिए आप लोग पुराने वीडियो जरूर देखिए। अगला प्रश्न यहाँ पे दे रखा है, Santhal family वो by Kinkar Baij was initially made in, कि संथाल फैमिली का जो मूर्ति शिल्प वो सबसे पहले रामकिंकर बैज द्वारा किसमें बनाया गया था? तो हम लोग सभी जानते हैं वास्तव में वो किसमें बना हुआ है, सीमेंट कंक्रीट में बना हुआ है, लेकिन सबसे पहले वो किसमें बनाया गया था? तो इसका जो जवाब दे रखा है वो दे रखा है यहाँ पे मृण्मयी। मृण्मयी जो है यानी कि टेराकोटा का है या फिर मिट्टी में जो है उसको सबसे पहले बनाया गया था, उसके बाद में उसको सीमेंट कंक्रीट से उन्होंने तैयार किया था। तो इसका जवाब हो जाएगा ए। अगला प्रश्न है यहाँ पे, कौन सा शिल्पकार व्यक्ति शिल्प के लिए जाना जाता है? ऑप्शन है सोमनाथ होर, राम सुतार, पी वी जानकीराम, बलवीर सिंह कट्ट। दोस्तों सोमनाथ होर जो है वो एक स्पेशली प्रिंट मेकर के रूप में काफ़ी ज़्यादा जाने जाते हैं। इसके अलावा आ, मैं साथ ही बता दूं कि सोमनाथ होर, होर जो हैं जो कि चित प्रसाद भट्टाचार्य से जिन्होंने अपनी एजुकेशन ली थी, हिरेन दास से भी इन्होंने अपनी एजुकेशन ली थी। स्पेशली ये जाने जाते हैं प्रिंट मेकिंग की जो तकनीक है, पल्प पल्प प्रिंट तकनीक जो है, यानी लुगदी की जो प्रिंट तकनीक है उसके लिए जाने जाते हैं। उनके आविष्कारकर्ता के रूप में सोमनाथ होर का नाम जाना जाता है। इसके अलावा उन्होंने मदर चाइल्ड, घाव श्रृंखला, तेबागा श्रृंखला, birth of a night rose, ऐसे करके इनके कुछ फेमस आर्ट वर्क हैं, ये भी याद रखिएगा। हालांकि यहाँ पे दूसरा ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे राम सुतार। राम सुतार आप सभी लोग परिचित होने चाहिए कि जो वर्तमान में स्टेच्यू ऑफ यूनिटी है जिसके मुख्य वास्तुकार के रूप में राम सुतार का नाम आता है, राम वी सुतार यानी रामजी वंजी सुतार का नाम आता है। इसके अलावा यहाँ पे नाम दे रखा है पीवी जानकीराम। पीवी जानकीराम जो है वो क्या है, एक मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं। हालांकि इन्होंने जो मूर्तियाँ बनाई है वो व्यक्ति शिल्प नहीं बनाई हैं। व्यक्ति शिल्प यहाँ पे पूछा गया है कि केवल यानी इंसानों के पोर्ट्रेट के रूप में इन्होंने जो कार्य किया हुआ है तो वो पीवी जानकीराम ने नहीं किया है। इन्होंने जो है मद्रास आर्ट्स कॉलेज से ही अपना जो है डिप्लोमा प्राप्त किया था। 1930 में चेन्नई में इनका जन्म हुआ था, जबकि 1995 में इनका देहांत हो चुका था। ये स्कल्पचर का डिप्लोमा इन्होंने हंगरी से भी प्राप्त किया था। इनके जो कला गुरु की बात करें तो के सी एस पणिकर और एस धनपाल इनके कला गुरु रहे थे पीवी जानकीराम के। इनके मुख्य मूर्तिशिल्प याद रखिएगा, एग्जाम से पूछे जाते हैं, गणेशा, गरुड़, वन दुर्गा, बांसुरी वादक, ये इनके कुछ फेमस आर्ट वर्क हैं। और यहाँ पे अगला जो ऑप्शन दे रखा है डी, बलवीर सिंह कट। बलवीर सिंह कट जो है ये रावलपिंडी में 1939 में इनका जन्म हुआ था, ब्रिटिश इंडिया में, रावलपिंडी ब्रिटिश इंडिया के टाइम इनका जन्म हुआ था। ये पत्थर की पत्थर की मूर्तियों के लिए काफ़ी जाने जाते हैं, ये याद रखिएगा। इसके अलावा 1978 में राष्ट्रमंडल खेलों के लिए एक मूर्तिकला की संगोष्ठी तैयार की गई थी, तो उसके सदस्य के रूप में भी इनको चुना गया था। ये बी एच यू में जो है एक आर्ट डिपार्टमेंट के डीन रहे हुए थे, साथ ही ये एक स्कल्पचर के प्रोफेसर भी रहे हुए हैं। सन 2000 में जो है ये एक रहस्यमय तरीके से लापता हो गए थे, इनके बारे में जानकारी नहीं मिली थी। तो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कि कौन सा शिल्पकार व्यक्ति शिल्प के लिए जाना जाता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा राम सुतार। राम सुतार यानी रामजी वंजी सुतार। इनके बारे में आपको थोड़ी जानकारी मैं आपको और देना चाहूँगा। जिनका जन्म जो है 1925 को हुआ था, धुले महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ था, गोंडूर गाँव में। साथ ही इन्होंने लगभग 200 से अधिक जो है इन्होंने स्मारकीय मूर्तिशिल्प बनाए हैं, जिनमें ये गांधी जी की जो प्रतिमा है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस हुए, गांधी जी की प्रतिमा के लिए काफ़ी फेमस रहे हैं। इन्होंने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के मुख्य वास्तुकार के रूप में जाने जाते हैं, जैसा कि आपको बताया मैंने। इसके अलावा 1954 टू 58 में इन्होंने अजंता एलोरा की जो कुछ मूर्तिशिल्प हैं उनकी भी प्रतिकृतियाँ इन्होंने तैयार की थी। उसके बाद में इनको जो है सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा नई दिल्ली में इनको गवर्नमेंट जॉब जो है इनको मिली थी, लेकिन वहाँ पे अगले साल यानी 1959 में जो उन्होंने जॉब का त्याग कर दिया और एक स्वतंत्र मूर्तिकार बनने के लिए वो उस जॉब को छोड़ देते हैं। और साथ ही याद रखें इनके उल्लेखनीय कार्यों की यदि हम बात करें तो सबसे पहले इन्होंने जो उल्लेखनीय कार्य किया था वो 1961 में किया था, जो कि एक चंबल स्मारक के रूप में जाना जाता है। ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो इन्होंने बनाया है।
ये अपने पुत्र के साथ है अनिल, जो इनका एक इनका पुत्र माना जाता है, अन्य माना क्या जाता है, है ही वास्तव में। यह जो मूर्तिशिल्प आप देख पा रहे हैं यह चंबल मूर्तिशिल्प के नाम से जाना जाता है, या फिर यह कहें कि चंबल देवी का है। ये 45 फीट ऊंची इनका पहला उल्लेखनीय वर्क है जो गांधी सागर डैम जो है मध्य प्रदेश में वहाँ पर बनाया गया। ये इनकी पहली सार्वजनिक कृति थी। इसके अलावा स्टैचू ऑफ यूनिटी इनका द्वारा बनाया गया था जो कि लगभग पाँच सौ सतानवे फीट का है, विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा के रूप में दर्ज हो चुका है। इकतीस अक्टूबर 2018 को पीएम मोदी द्वारा उनका उद्घाटन किया गया था। साथ ही याद रखें कि इन्होंने और जो मूर्तियाँ बनाई है, जैसा कि आपको बता रहा हूँ कि ये गांधी जी की बैठी हुई ध्यान मग्न यानी जो मुद्रा में गांधी जी हैं, जिसके लिए काफ़ी फेमस हुए थे। तो इनकी सत्रह फीट ऊंची जो प्रतिमा है ये कहाँ पर है? ये अपने संसद भवन दिल्ली के पास में है, साथ ही गांधीनगर गुजरात में भी स्थापित है। इसके अलावा इनकी जो अन्य प्रतियां हैं आपको बताऊं मैं कि ये जो है महाराजा रणजीत रणजीत सिंह की प्रतिमा इन्होंने बनाई है। कहाँ पर बनाई है ये? ये अमृतसर पंजाब में बनाई, इक्कीस फुट ऊंची प्रतिमा है। इसके अलावा फरीदाबाद दिल्ली के पास में आनंद भवन जो है वहाँ पर इनकी सार्वजनिक रूप से कुछ मूर्तिशिल्प देखने को मिलते हैं। याद रखें 1999 में इनको भारत सरकार द्वारा पद्मश्री और 2016 में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है। अगला प्रश्न है, प्रश्न है रबड़ पॉलीमर का इस्तेमाल होता है। रबड़ पॉलीमर का इस्तेमाल किसमें होता है? हेलियो रिलीफ, लिनोकट, लिथोग्राफी या इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों यहाँ पे हीलियो रिलीफ की बात दे रखी है, तो हीलियो रिलीफ क्या होता है? एक वुडकट की एक टेक्निक होती है, इसका नाम है हीलियो रिलीफ। इसमें क्या होता है कि डोनाल्ड सेफ जो थे, जिन्होंने इस हीलियो रिलीफ का आविष्कार एक तरीके से किया था, इसमें लकड़ी जो है उसके ऊपर कार्विंग की जाती है, खुदाई की जाती है। फिर दे रखा है यहाँ पे लिनोकट। लिनोकट आप सभी लोग परिचित होने चाहिए लिनोकट से। उससे पहले आपको बताऊँ लिथोग्राफी के बारे में। लिथोग्राफी क्या है? लिथोग्राफी लिथो है, लिथो मतलब पत्थर, और ये वर्ड जो है लिथो एक यूनानी वर्ड है जिसमें लिथो का मतलब होता है पत्थर और ग्राफिक का मतलब होता है लेखन कार्य। तो एक तरीके से लिथोग्राफिक वर्ड वहाँ से बना था। तो लिथोग्राफी को जो है शिला मुद्रण या अश्म मुद्रण भी कहते हैं, अश्म मुद्रण या शिला मुद्रण। 1976 में जो है अलोइस सिनेफेल्डर ने अलोइस सिनेफेल्डर ने इसकी जो है आविष्कार किया था। चूना पत्थर का जो होता है उसके ऊपर ये बनाया जाता है। प्लेनोग्राफी का एक तकनीक मानी जाती है। प्लेनोग्राफी की तकनीक है स्पेशली लिथोग्राफ, याद रखें इस चीज़ को आप लोग, ठीक है। इसमें चिकनाई और पानी का जो सिद्धांत है उसके ऊपर ये लिथोग्राफी कार्य करती है। लेकिन स्पेशली लिथोग्राफी में किसका यूज होता है? चूना पत्थर का, यानी कि पत्थर का प्रयोग होता है। हीलियोग्राफ में किसका होता है? वुड का प्रयोग होता है। यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन दे रखा है यहाँ पे वह है लिनोकट। लिनोकट में क्या होता है? लिनो की लिनोलियम सीट का प्रयोग होता है। लिनोलियम सीट जो कि एक रबड़ विक्रेता थे, कहाँ पर? इंग्लैंड के विक्रेता थे, उनके द्वारा जो है 1860 में फेडरिक वॉल्टन नाम का एक व्यक्ति था, उन्होंने जो है लिनोलियम सीट का उन्होंने आविष्कार किया था। ये बिल्कुल रबड़ के जैसी ही होती है। और उसके बाद में जो है 1905 टू 1913 में जो है जर्मन के एक कलाकार समूह, इसका नाम था डाई ब्रुके, डाई ब्रुके जो कलाकार समूह था उसके द्वारा इसको एक तकनीक के रूप में, यानी प्रिंट मेकिंग की तकनीक के रूप में लिनोलियम सीट को यूज़ किया गया। तो इस प्रकार से जो है वो स्टार्ट हुआ था लिनो कट, आप याद रखें। और 1950 में जो है दो मुख्य कलाकार जिनका आप नाम जानते हैं, पाब्लो पिकासो और हेनरी मातिस, उनके द्वारा जो है 1950 के दशक में इसके खूब सारे लिथोग्राफ जो है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, लिनो कट जो है तैयार किए गए थे। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब होगा इसका लिनो कट। रबड़ पॉलीमर का इस्तेमाल होता था लिनो कट में। ये देखिए इस प्रकार से रबड़ की सीट होती है जिसके अंदर जो है इस प्रकार से अलग अलग टूल होते हैं, वी एल आई आकार के कुछ टूल्स होते हैं, उनकी मदद से जो है कर्व किया जाता है। एक रिलीफ प्रिंटिंग की एक तकनीक है ये, जिसमें इस प्रकार से तकनीक यानी कि जिस भाग को हमें नहीं प्रिंट करना उसको खोद दिया जाता है, जिसको प्रिंट करना है वो बाहर उभरा हुआ रह जाता है, तो उस प्रकार से प्रिंट निकल के आता है, वो होता है लीनो कट। अधिक जानकारी आपको हम लोग प्रिंट मेकिंग के टाइम में देंगे, जब प्रिंट मेकिंग का एक नया वीडियो बनाएंगे उसमें पूरी जानकारी हम लोग आपको उपलब्ध करवाएंगे। अगला प्रश्न यहाँ पे दे रखा है, छापाकला की इस प्रक्रिया में अम्ल एक महत्वपूर्ण घटक होता है। अम्ल यानी एसिड जो है एक स्पेशल घटक होता है, कंपोनेंट होता है, किसमें होता है? लिनोकट, अभी देखा हमने लिनोकट में तो नहीं होता, उसमें तो क्या करते हैं, जो लिनोक सीट होती है उसको टूल्स की सहायता से काटते हैं, तो गलत जवाब होगा। वुड कट है, वुड कट में क्या होगा, वुड को काटने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, कुछ ऐसे ही टूल्स का यूज करते हैं। इसके अलावा एचिंग दे रखा है, तो एचिंग क्या होती है, एचिंग के अंदर हम लोग एसिड का यूज़ करके, एस एचिंग जो है वो धातु की प्लेट के ऊपर की जाती है, धातु की तांबा, जिंक या स्टील की जो प्लेट होती है उसके ऊपर क्या करते हैं कि एक स्पेशल लेप लगाया जाता है। यानी स्पेशल लेप की यदि हम बात करें तो उसके ऊपर एक ब्लैक कलर का एक शाही टाइप एक चीज़ आती है, उसको उसके ऊपर लगाया जाता है। उसके बाद में क्या होता है कि उसको नीडल की सहायता से कुरेद के और फिर उसको एसिड में डाल के उस प्रकार से उसको खुदाई की जाती है एक तरीके से। तो एक लंबी प्रोसेस होती है, आपको मैं बताऊंगा उसके बारे में। तो याद रखिए कि जो एचिंग है वो किससे की जाती है, वो एसिड के रूप में की जाती है। आप समझ सकते हैं कि तीन प्रकार से जो है प्रिंटिंग की तकनीक होती है। एक होती है रिलीफ मेथड में, यानी उभार सतह चित्रण, जिसके अंदर क्या होता है लिनोकट, वुडकट उसके उदाहरण माने जाते हैं। इसके अलावा एक होता है एचिंग, एचिंग मेथड या फिर अंतः सतह मुद्रण, यानी इसके अंदर भाग, अंदर वाला भाग जो वो चित्रित होता है, जिसको इंटेग्लियो, इंटेग्लियो के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें धातु की प्लेट का प्रयोग करके प्रिंट लिए जाते हैं। और जो तीसरा जो होता है वो होता है समतल सतह या प्लेनोग्राफ। तो प्लेनोग्राफी में क्या होती है, लिथोग्राफ होता है, ऑफसेट प्रिंटिंग होता है, तो उसमें क्या होती है, एकदम प्लेन सतह के ऊपर प्रिंट लिए जाते हैं, तो वो होता है आपका समतल सतह मुद्रण या फिर प्लेनोग्राफी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा यहाँ पे, एचिंग इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखा है, अम्ल के ताज़ा द्रव का जब निकास होता है तो वह इस रंग में तब्दील हो जाता है, बदल जाता है। तो ऑप्शन दे रखे हैं सफ़ेद, नीला, पीला, लाल। तो इसका जो जवाब हो जाएगा वो पीला हो जाएगा, नहीं पीले रंग में ये बदल जाता है। तो ये आज के ये केवल पंद्रह ही प्रश्न है, बाकी ये जो प्रश्न है हम लोग आने वाले वीडियो में देखेंगे। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगने अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।